एक किलो कपड़े में कितनी टी शर्टें बनती हैं और एक टी शर्ट को बनाने में कितना खर्चा आता है टोटल, कारीगरी क्या लगती है, कटिंग में कितना खर्चा आता है, raw material कितने का लगता है, पैकिंग में कितना खर्चा आता है, प्रेस में कितना खर्चा आता है, एक एक चीज़ बताएंगे आपको स्टेप बाय स्टेप। वीडियो को पूरा देखना दोस्तों, तभी आप समझ पाएंगे। और वीडियो अगर एक परसेंट भी अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें। कॉटन की टी शर्ट बनाने में कितना खर्चा आता है और पॉलिस्टर की टी शर्ट बनाने में कितना खर्चा आता है, क्योंकि हमने यहाँ पे रखी हैं ये दो टी शर्टें। एक ये हमारे पास कॉटन की टी शर्ट है और एक ये है हमारे पास पॉलिस्टर की टी शर्ट। तो इन दोनों का बताएंगे आपको कि ये कॉटन में हमें कितने की पड़ी है और पॉलिस्टर में हमें कितने की पड़ी है। और ये दोनों ही टी शर्टें फुल स्लीव में हैं। यहाँ पर ये आप देख सकते हैं, ये फुल में है, फुल स्लीव में है दोनों टी शर्टें। और दोनों का ही हम आपको आज कॉस्ट निकाल कर दिखाएंगे। ये हमारे पास वेट मशीन है और इस पे वज़न तोलेंगे इसका कि ये हमें कितने की पड़ी है और ये हमें कितने की पड़ी है। तो चलिए दोस्तों, वीडियो को करते हैं शुरू। तो देखिए दोस्तों, ये हमारे पास ये एक कॉटन की टी शर्ट है और यहाँ पर ये एक है पॉलिस्टर की। और इसमें आप काम देख लीजिए, इसमें थोड़ी डिज़ाइन पड़ी हुई है। यहाँ पर ये डिज़ाइन है और इसकी आस्तीनों में यहाँ पर डिज़ाइन है और नीचे इसके बॉटम में यहाँ पर ये पट्टी लगी हुई है, डिज़ाइन है इस तरीके की। और इसमें कोई फ़र्क नहीं है, बाकी जितना काम इसमें है उतना ही इसमें है, केवल इसमें ये डिज़ाइन ज़्यादा है। तो ये है हमारे पास कॉटन की टी शर्ट और ये है पॉलिस्टर की। तो इनमें कंपेयर करेंगे कि कौन सी हमें महंगी पड़ी है और क्या-क्या रेट पड़ी है ये टी शर्ट और इन टी शर्टों को बनाने में कितना खर्चा आया है। और मैं बता दूं आपको, ये मैंने दोनों एल साइज़ की ली है टी शर्ट, ये भी एल की है और ये भी एल की है। ये देखिए, एल साइज़ की इसलिए ली है मैंने क्योंकि हम एम एल एक्सएल तीन का सेट मिला के देते हैं एक ही रेट में, यानी एम एल एक्सएल हम एक ही रेट में देते हैं। तो जो बीच का साइज़ होता है एल साइज़, उससे हम कॉस्ट निकालते हैं क्योंकि एक्सएल इससे बड़ा होता है और एम इससे छोटा होता है, तो जो बीच का होता है उससे प्रॉपर कॉस्ट निकलती है। और हम चाहें तो तीनों मिलाकर भी कॉस्ट निकाल सकते हैं, एम एल एक्सएल मिलाकर भी वेट कर सकते हैं और उससे भी कॉस्ट निकालते हैं, लेकिन हम बीच के एल साइज़ से कॉस्ट निकालते हैं, इससे भी कॉस्ट ठीक आती है। और ये मेरे पास बहुत सारी टी शर्टें रखी हैं, ये अलग-अलग Gsm की हैं।
और ये अलग अलग Gsm की है। इनका Gsm है 180 से 200 Gsm तक। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं और इसका वेट करते हैं, आपको दिखाते हैं ये कपड़ा मैंने क्या रेट लिया और ये एक किलो में कितनी टी शर्ट बनेगी और एक टी शर्ट हमें कितने की पड़ेगी। तो चलिए अब इसे फोल्ड कर लेते हैं इस तरीके से ताकि वेट करने में कोई दिक्कत ना हो। ये हमने फोल्ड कर लिया है। अब ये मशीन हम करते हैं ऑन। ये मशीन ऑन हो गई हमारी। अब इसका वेट करते हैं इस पर। ये हमारी टी शर्ट का वेट है 224 ग्राम। और अब बताते हैं आपको ये कपड़ा हमने क्या रेट लिया था। 224 ग्राम वेट है इसका और ये कॉटन की टी शर्ट है, ये polyester की है। इसका वेट इसके बाद करेंगे अभी। तो पहले मैं आपको बता दूं ये मैंने बना के रखा है। तो देखिए ये cotton T-shirt है और ये कपड़ा हमने लिया था तीन सौ बीस रुपये के जी। और मैं आपको बता दूं कि कॉटन में बहुत सारी वैरायटी आती हैं, कई तरीके के कपड़े आते हैं, 250 से लेके 300, 400, 500, बहुत महंगे महंगे कपड़े हैं कॉटन में। ये क्वालिटी मुझे अच्छी लगी तो ये मैंने लिया है तीन सौ बीस रुपये के जी। तो तीन सौ बीस रुपये के जी लिया है और इसका वेट है 225 ग्राम। तो 225 ग्राम को हमने कैलकुलेट पहले ही कर लिया था। ये हमारा fabric लगा है इकहत्तर रुपये अड़सठ पैसे का। ये देखिए इकहत्तर रुपये अड़सठ पैसे का हमारा इसमें fabric लगा है, कपड़ा लगा है। और जो कारीगरी इसकी हमने दी थी वो है बारह रुपये। बहुत से लोग कहेंगे कि भाई कारीगरी कम लग रही है, लेकिन मैं आपको बता दूँ ये बहुत ज़्यादा कारीगरी है। टी शर्ट छः सात रुपये में भी बन रही है और ये हमने बनवाई है बारह रुपये में। और वेस्टेज का लगा लेते हैं दोस्तों, क्योंकि टी शर्ट बनाने में वेस्टेज बहुत निकलता है। यहाँ से वेस्टेज निकलता है और यहाँ से निकलता है, और ये जब आस्तीन काटते हैं तो यहाँ से भी वेस्टेज काफ़ी निकल जाता है। तो वेस्टेज हमने लगाया है इसमें पाँच रुपये का, ये कॉटन वाली में। अभी हम कॉटन वाली की बात कर रहे हैं, इसके बाद बात करेंगे इसकी, ठीक है। तो पाँच रुपये का वेस्टेज और लाइट और धागा हमारा लगा है दो रुपये का। और उसके बाद पन्नी हमने ली है पैकिंग वाली, यानी पन्नी हमारी इसमें लगी है दो रुपये की, क्योंकि इसमें अच्छी क्वालिटी की पन्नी लगानी पड़ती है, इसीलिए हमने इसमें दो रुपये की पन्नी लगाई है। और इसमें दोस्तों गत्ते की भी ज़रूरत पड़ती है, क्योंकि टी शर्ट पैक करने के लिए गत्ते की भी ज़रूरत पड़ती है।
जब हम टी शर्ट पैक करते हैं, बिना गत्ते के करेंगे तो वो मुड़ जाएगी, पन्नी में ठीक नहीं आ पाएगी, क्योंकि टी शर्ट हल्की होती है इस वजह से। तो इसमें एक गत्ता लगाना पड़ता है, वो गत्ता हमने लिया है एक रुपये का। उसके बाद हमने इस पर प्रेस करवाई है। प्रेस और पैकिंग, जो बंदा प्रेस करता है वही पैक करता है, तो तीन रुपये लेता है वो प्रेस और पैकिंग के। बाकी इसमें स्टिकर का मैं आपको बता दूं, मैं इसमें एक रुपये का स्टिकर लगा रहा हूँ और कुछ लोग होते हैं महंगा भी लगाते हैं, चार पाँच रुपये तक का लगाते हैं, क्योंकि मैं इसमें छोटा स्टिकर लगा रहा हूँ। देखिए मैं आपको दिखा दूँ, ये इस तरीके का स्टिकर, ये देखिए, ये मुझे करीब एक रुपये का पड़ता है। इस तरीके का स्टिकर इस पे लगा सकते हैं। ये स्टिकर एक रुपये का पड़ता है, तो मैंने इसमें एक रुपये का जोड़ा है। बाकी जो प्रिंट होता है, ये इतना बड़ा प्रिंट अगर आप करवाएंगे तो प्रिंट ज़्यादा महंगा नहीं होता है, वो चार पाँच रुपये में हो जाता है प्रिंट। और अगर आप इतना बड़ा स्टिकर लगाएंगे तो स्टिकर आपको महंगा पड़ेगा, करीब दस बारह रुपये का। तो मैंने इसमें एक रुपये का स्टिकर लगाया है क्योंकि मैं इसमें छोटा स्टिकर लगाता हूँ। बाकी जो इंसान जैसा काम करे, महंगा चाहे तो महंगा लगा सकता है अपनी रिक्वायरमेंट के हिसाब से। मैं इसमें ये स्टिकर लगाना पसंद करता हूँ, छोटा ये भी अच्छा लगता है, इससे Cost भी कम आती है। तो मैं इसमें यही जोड़ रहा हूँ, एक रुपये का मैंने स्टिकर जोड़ दिया और प्लस टैग पचास पैसे का हमारा ये टैग लगा है। ये देखिए, ये टैग और ये साइज पूरा पचास पैसे का हमारा लगा है इसमें। तो और कटिंग का जोड़ दीजिए दोस्तों। बाकी देखिए कटिंग का सबके यहाँ अलग-अलग रेट होता है, हम चार रुपये कटिंग का जोड़ देते हैं इसमें, ठीक है। तो ये टोटल हो गया हमारा एक सौ दो रुपये अठारह पैसे। तो दोस्तों ये कॉटन की टी शर्ट हमें पड़ी है एक सौ दो रुपये की, ये देख सकते हैं आप, एक सौ दो रुपये की पड़ी है। और इसका कारीगरी रेट है बारह रुपये, क्योंकि इसमें ये डिज़ाइन है थोड़ी सी, गले पे डिज़ाइन है और यहाँ पर इसकी आस्तीनों में भी डिज़ाइन है, यहाँ पे ये देख सकते हैं। बाकी इसकी कारीगरी है दस रुपये, क्योंकि इसमें डिज़ाइन नहीं है, बिल्कुल सादा सिंपल है। अब आपको इसका वेट करके दिखाते हैं। ये मैंने दोस्तों चिपका रखा है क्योंकि ये आप समझ सकते हैं किसी और का ब्रांड है, मैं नहीं दिखा सकता, ठीक है। अब मैं इसका वेट करके आपको दिखाता हूँ ये मुझे कितने की पड़ी है। ये दोस्तों लाइक्रा में है, स्ट्रेचेबल है और करीब इसका Gsm है एक सौ अस्सी से दो सौ। तो इसका वेट करके आपको दिखाते हैं ये हमें कितने की पड़ी है। इसे फोल्ड कर लेते हैं जिससे इसका वेट करने में कोई दिक्कत ना हो, ठीक है। इसे यहाँ पे रखते हैं तो दोस्तों इसका वेट है 212 ग्राम, ये देख सकते हैं आप, 212 ग्राम वेट है इसका। अब इसका दिखाते हैं आपको ये कपड़ा हमने क्या रेट लिया है, तो इसमें दिखाते हैं आपको। तो देखिए दोस्तों ये है polyester लाइक्रा टी शर्ट, ठीक है, और ये कपड़ा हमने लिया है दो सौ चालीस रुपये किलो, क्योंकि पॉलिस्टर सस्ता आता है कॉटन के मुकाबले, कॉटन बहुत ज़्यादा महंगा होता है। तो ये हमने दो सौ चालीस रुपये किलो कपड़ा लिया है और इसका वेट है दो सौ बारह ग्राम। तो ये हमने पहले ही कैलकुलेट कर लिया था, तो हमारा इसमें कपड़ा लगा है इक्यावन रुपये छत्तीस पैसे का और इसकी कारीगरी है दस रुपये, क्योंकि इसकी बारह रुपये थी, इसमें काम थोड़ा ज़्यादा है इस वजह से, और इसकी दस रुपये है क्योंकि ये बिल्कुल सादा सिंपल पीस है इस वजह से। और वेस्टेज इसमें हमने लगाया है चार रुपये का, क्योंकि इसमें वेस्टेज भी निकलता है। और लाइट प्लस धागा इसमें लगा है दो रुपये का, पैकिंग पन्नी लगी है दो रुपये की, और गत्ता लगा है इसमें एक रुपये का, बाकी प्रेस और पैकिंग का तीन रुपये। स्टिकर इसमें भी हम एक रुपये का लगा रहे हैं, ये इस तरीके का स्टिकर होता है। बाकी आप चाहें तो बड़ा प्रिंट करवा सकते हैं, उसके हिसाब से आप अपना कैलकुलेट कर लीजिए, आप अपनी Cost निकाल लीजिए उसके हिसाब से, जितना बड़ा आप स्टिकर लगाएंगे उतना ज़्यादा खर्चा आएगा। तो हम इसमें ये लगा रहे हैं, ये एक रुपये का हमें पड़ता है, तो एक रुपये का स्टिकर। बाकी इसमें टैग लगा है पचास पैसे का, इस तरीके का टैग होता है। और कटिंग का हम इसमें जोड़ लेते हैं चार रुपये, तो ये हमें पड़ी है अठहत्तर रुपये छियासी पैसे की, यानी ये करीब हमें पड़ी है उनासी रुपये की। तो उनासी रुपये की हमें ये पॉलिस्टर वाली टी शर्ट पड़ी है, और ये पड़ी है हमें एक सौ दो रुपये की ये कॉटन वाली, क्योंकि कॉटन का कपड़ा पॉलिस्टर के मुकाबले महंगा होता है, क्योंकि गर्मियों में ये आरामदायक होता है और इसमें गर्मी लगती है, क्योंकि ये पॉलिस्टर होता है दोस्तों, ये पॉलिस्टर से पन्नी से बना होता है, और ये होता है कॉटन, ये नेचुरल चीज़ों से बना होता है, इसलिए इसकी Cost ज़्यादा होती है। तो अब बात करते हैं दोस्तों ये टी शर्टें सेल कितने की होती हैं, होलसेल में कितने की ये बिकती हैं और रिटेल का प्राइस इनका क्या होता है। बात करते हैं इसकी कॉटन की, तो ये कॉटन की पड़ती है हमें एक सौ दो रुपये की। बाकी जितना महंगा आप कपड़ा लेंगे उसी हिसाब से इसकी Cost आएगी। तो ये करीब बिकती है एक सौ बीस रुपये की होलसेल में, और बाकी रिटेल में तो करीब ये बिकती है ढाई सौ तीन सौ रुपये की। और बाकी ये पॉलिस्टर की है, लाइक्रा पॉलिस्टर, तो ये पड़ी है हमें उनासी रुपये की।
और ये बिकती है दोस्तों सौ रुपये की, नाइन्टी फाइव, सौ रुपये तक की ये बिकती है। और बाकी ये रिटेल में बिकती है डेढ़ सौ रुपये की, दो सौ रुपये की। ठीक है दोस्तों। अब बाकी बहुत सारी ये टी शर्टें हमारे पास रखी हैं, इनका सबका अलग अलग Gsm है, कोई भारी है कोई हल्की है, इसमें कॉटन की भी हैं और polyester की भी हैं। तो दोस्तों ये हमने आपको Cost निकाल के दिखाई और ये फुल आस्तीन की टी शर्टें थी और जल्दी एक और वीडियो लाएंगे, उसमें हाफ आस्तीन की भी टी शर्ट की Cost आपको निकाल कर दिखाएंगे। और ये टी शर्ट की जो Cost थी वो मेरे रेटों के हिसाब से थी, जो रेट मैंने ये कपड़ा लिया है। बाकी आप Cost निकालेंगे तो जो रेट आप कपड़ा लेकर आएंगे उसके हिसाब से आप निकालेंगे। और उम्मीद करता हूँ दोस्तों ये वीडियो आपको समझ में आया होगा। अगर मेरे से कोई भूल हो गई हो इसमें, मैं कुछ चीज़ें जोड़ना इसमें भूल गया हूँ, तो वो आप कमेंट बॉक्स में मुझे आप ज़रूर बताएं। और आप मुझे बताएं कि आप किस चीज़ की Cost मुझसे निकलवाना चाहते हैं, नेकर की, टी शर्ट की, लोअर की, किस चीज़ की आप Cost निकलवाना चाहते हैं वो कमेंट बॉक्स में आप मुझे ज़रूर बताएं। और अगर आप चाहते हैं कि आपके सवाल का जवाब मैं किसी वीडियो में दूं तो आप अपना सवाल रिकॉर्ड करें, एक क्लिप बनाएं उसकी एक मिनट की, और मुझे मेरे व्हाट्सअप नंबर पे भेजें। तो हो सकता है आने वाली वीडियो में आपकी वो क्लिप मैं लगाऊं, उस पर वीडियो बनाऊं और मैं अपने यूट्यूब चैनल पे वो क्लिप ज़रूर लगाऊंगा और उसका जवाब भी दूंगा। तो मेरा व्हाट्सअप नंबर कहाँ मिलेगा आपको, मेरा चैनल आप ओपन करेंगे, उसके डिस्क्रिप्शन में जाएंगे, वहाँ पर मेरा व्हाट्सअप नंबर है। अपनी एक मिनट की क्लिप आप मुझे उस पर भेजें, जो भी आपका सवाल है, और मैं अपनी वीडियो में वो क्लिप लगाकर आपके सवाल का जवाब ज़रूर दूंगा। तो दोस्तों हम इस तरह की नई नई वीडियो लाते रहेंगे। हमें सपोर्ट करने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब आप ज़रूर कर लें और लाइक तो ज़रूर कर दिया करो दोस्तों, और दुआओं में याद रखें। तो जल्द मिलेंगे इसी तरह की एक और नई वीडियो लेकर, तब तक के लिए अपना ख्याल रखें। जय हिंद दोस्तों।